EZONE MARATHI EDUCATION channel पर आप सभी का स्वागत। देखिए विद्यार्थी मित्रों, दिन ब्रिज कोर्स में डे एलेवन एलेवेंथ में आज हम जो स्किल यानी जो क्षेत्र देखने वाले हैं, भाषण, संभाषण, वाचन, संवाद लेखन और व्याकरण की इस विधा पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। उसमें जो कौशल आपको प्राप्त होने वाला है, हुआ है, उसकी रिवीजन हम करेंगे। छात्र संवाद वाचन कर, सुनते हैं। छात्र उचित आरोह अवरोह के साथ संवादों का वाचन करते हैं और छात्र विराम चिन्हों के अनुसार वाचन करते हैं। वही संकल्पना है एकांकी यानी गद्य विभाग पर जो एकांकी होती है उस पर चर्चा करने वाले हैं। तो अब हम कुछ विद्यार्थियों को चर्चा करवाएंगे, पूछेंगे कि कौन सी विधा है, कि इन्हें क्या कहते हैं। ऐसे प्रश्नों द्वारा, चर्चा द्वारा आ, हम आपसे जानने वाले हैं। तो उदाहरण के तौर पर जो पहला उदाहरण दिया गया है, ग्रामीण ने कहा, लो भाई, इस बार तो यह लोहा ही हाथ लग गया है, लगा है। लकड़हारा ने कहा, अपने लोहे की कुल्हाड़ी देखकर खुश हो उठता है, तुम्हारा यह उपकार मैं जीवन भर नहीं भूलूंगा, भगवान तुम्हें सुखी रखे। इस पर लकड़हारे ने कहा, तो ग्रामीण ने कहा, एक बात मेरी समझ में नहीं आई, वह क्या? देखिए, उन दोनों में जो संवाद हुआ है, उन दोनों में जो संवाद हुआ है, उस संवाद की एक छोटी सी परिच्छेद यहाँ पर दिया गया है। छोटे-छोटे संवादों के उदाहरण देकर एकांकी इस विधा से संदर्भ से समझाएंगे। ये छोटा सा संदर्भ है। दूसरा उदाहरण दिया है, उदाहरण के तौर पर नींद परी ने कहा, और यह सुनील, यह घर में चार की कप प्लेटें तोड़कर और अपनी मां से पीटकर सोया था। रात रानी ने कहा, इन्हें अपराध के अनुसार दंड देने तुम्हें सफाई देनी होगी, समझे नहीं तो सजा दी जाएगी। उस पर नींद परी ने कहा, यह अपनी माँ का कहना नहीं मानता, खाने के समय खाना नहीं खाता, यह खेलने के समय खेलता नहीं, पढ़ने के समय पढ़ता नहीं, कोई काम समय पर नहीं करता। रात रानी ने कहा, जवाब दो। उस पर उस सुनील ने कहा, अच्छे बच्चे बड़ों को जवाब नहीं देते, इसलिए मैं जवाब नहीं दूंगा। तो यह एक हास्य व्यंग्य है, लेकिन संवाद है।
इस पर उस सुनील ने जो जवाब दिया है वह बड़ी चतुराई से लेकिन भोलेपन से जवाब दिया है। तो हमें अब इस दोनों संवाद के आधारों पर इसका प्रकट वाचन करने के लिए कहेंगे। विद्यार्थी प्रकट वाचन करते हैं और नीचे गई ये जो कृतियां हैं इस कृति को अपनी वही में अब लिखने वाले हैं। पहली कृति है सुनील के कारनामे कौन से है, क्या क्या करता है, वह दो कारनामे यहाँ पर लिखने हैं। कारण लिखिए, सुनील का जवाब ना देना, क्यों नहीं सुनील जवाब देता था, वही लिखना है। संवाद में आया शब्द युग्म क्या क्या है, शब्द युग्म क्या क्या आया है वह लिखना है। और संवाद में आए समानार्थी शब्द ढूंढकर यहाँ पर लिखने हैं। समानार्थी शब्द जो आए हैं वह यहाँ पर लिखने हैं। और एक संवाद लेखन दिया है। गृह स्वामी ने कहा तो जूतों के पांच रूबल और कट गए हैं, और हाँ दस जनवरी को मैंने तुम्हें दस रूबल दिए थे। रूबल यानी रुपया जैसा जो चलन है, करेंसी है, वह करेंसी के बारे में गृह स्वामी ने कहा जूतों के पांच रूबल तुम्हें दिए गए, कट गए, और हाँ दस जनवरी को मैंने तुम्हें दस रूबल दिए थे। उस पर जूलिया ने कहा रोते हुए, जी नहीं, आपने कुछ नहीं। आगे वह कह नहीं पाती। गृह स्वामी ने कहा, अरे मैं क्या झूठ बोल रहा हूं, मैं डायरी में हर चीज नोट कर लेता हूं, तुम्हें यकीन न हो तो दिखाओ डायरी। जूलिया ने कहा, आप कह रहे हो तो आपने दिए ही होंगे। उस पर गृह स्वामी ने जोर से कड़े स्वर में कहा, दिए होंगे नहीं, दिए हैं, ठीक है। ऐसा उसने जो दोनों में संवाद हुआ है गृह स्वामी और यानी जूलिया, वो दोनों में वह संवाद के नीचे अब कृति हमें लिखनी है, वही में पूरी करनी है, यानी स्वाध्याय पुस्तिका में पूरी करनी है। संवाद में आई मुद्रा का नाम क्या है? रूबल। क्या है? रूबल। संवाद में आए पात्रों के नाम क्या है? गृह स्वामी और, और कौन है? जूलिया। कौन है? जूलिया। ये दो नाम है। संवाद में आए पात्रों की स्वभाव विशेषता कैसी है? जूलिया कैसी है? गरीब है, मजबूर है, यानी रोते हुए वह कह नहीं पाती। और गृह स्वामी कैसे है? कठोर। संवाद में आए विराम चिन्ह तथा उनके नाम लिखिए। कौन से कौन से विराम चिन्ह आए हैं? पूर्ण विराम आया है, प्रश्नवाचक चिन्ह आया है और अल्प विराम आया है। यह चिन्ह कौन से भी दो चिन्ह या दो चिन्ह आपको यहाँ पर लिखने हैं या उनके नाम लिखने हैं।
नीचे जो कृति दी गई है, आकाश, धरती तथा पेड़ के बीच होने वाली बातचीत की कल्पना करते हुए संवाद लिखना है। यही संवाद लिखना है। आकाश ने कहा कि धरती तुम क्या कर रही हो या क्या करती हो, तथा पेड़ के बीच, तथा पेड़ के, आकाश और पेड़, धरती तथा पेड़, यानी दोनों में संवाद या तीनों में आपको संवाद लिखने हैं। वह अपनी वही में लिखिए। कक्षा पांचवी तथा छठी की हिंदी की पाठ्यपुस्तक में आए हुए संवाद को, संवाद पाठों का उचित आरोह अवरोह के साथ प्रकट वाचन कीजिए। यानी संवाद लेखन कैसा करना है वह आपकी समझ में आ जाएगा, आपको ज्ञात हो जाएगा। इसलिए रिवीजन के क्षेत्र पर यानी आपको जो आप सभी ने संवाद लेखन कैसा लिखना है, इस रिवीजन के इस ऑनलाइन लेक्चर bridge course 11th आप सभी ने सही लगन से अंत तक सुना। आप सभी को मेरी ओर से धन्यवाद।